फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास Moto G fifty four five G है या फिर Moto G fifty four five G आप लेने वाले हैं तो क्यों नहीं लेना चाहिए आपको, क्यों लेना चाहिए, दोनों तरीके आपको हम बताने वाले हैं। ये देखिए G eighty four five G रखा हुआ है और ये G G fifty four five G है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें लगभग सेम मिलती हैं, प्राइस में थोड़ा डिफरेंस है, दो हज़ार रुपये का अंतर है, ये दो हज़ार रुपये महंगा है फ़ोन। लेकिन यहाँ पर हमने जो एक्सपीरियंस किया है, ये पिछले दो महीने से हमारे पास दोनों फ़ोन हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है कि ये वाला फ़ोन अभी भी परफेक्टली चल रहा है, देखने में भी ये थोड़ा अच्छा लगता है, लाइट वेट है, जी एट्टी फोर जो है लाइट वेट है, इसकी बैटरी पाँच हज़ार एम की है और इसमें छः हज़ार एम की है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि ये थोड़ा स्लिम फ़ोन है, ये थोड़ा हैवी फ़ोन है। और यहाँ पर एक सबसे बड़ा हमको जो इसकी कॉन्स कह लीजिए वो आप देखने को मिला है। यहाँ पर अगर आपको दिखाएं दो महीने के यूज से, यहाँ पर देखिए जो कैमरा है, इसका कैमरा बहुत ही क्वालिटी इसकी ख़राब हो चुकी है दो महीने में। यहाँ पर दोस्तों दिखाते हैं, ये देखिए यहाँ पर भाप बन रहा है बहुत ज़्यादा दोनों कैमरे के अंदर। यहाँ पर देखिए वेपर फॉर्म हो रहा है, ये देखिए आपको धब्बे दिख रहे होंगे, ये दोनों में धब्बे बन चुके हैं। इसकी वजह से इसका कैमरा जो है बहुत ही इसकी क्वालिटी ख़राब हो चुकी है, ये किसी भी तरीके से साफ भी नहीं हो रहा है। इसको हम रेगुलर यूज कर रहे हैं। अगर आपको कैमरा ओपन करके दिखाएं तो ये देखिए इस तरीके से कैमरा में इसमें धुंधलापन बहुत ज़्यादा आ चुका है दोस्तों, ये देखिए जो किसी भी तरीके से नहीं हट रहा है। और ये सर्विस सेंटर ले जाना पड़ेगा इसको, तब जाके सही हो सकता है, लेकिन पता नहीं फिर से इसमें बनने लगे कि ना बने। और यहाँ पर जो जी एट्टी फोर है वहाँ पर इसे कुछ देखने को नहीं मिला है, इसका कैमरा बहुत ज़्यादा क्लियर है दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा हमको दिखा फ़ोन। और इसी प्राइस रेंज में अगर और फ़ोन लेंगे आप तो वो ज़्यादा अच्छा आपको मिल सकता है। जी जो G fifty four five G है इसमें थोड़ा हमको कमियां देखने को मिली हैं। दूसरी बात यह है कि जब हम इसका comparison किए हैं दोनों का, और यहाँ पर दोनों जो ऐप्स हम खोलते हैं दोनों में सेम वाईफाई से कनेक्ट कर रखे हैं दोनों को, और तब भी क्या होता है कि दोनों में ऐप्स जब खोलते हैं, कोई भी ऐप्स खोलते हैं तो यहाँ पर जो जी एट्टी फोर है इसमें ऐप्स जल्दी खुल जाता है और भले ही वो कुछ सेकंड का अंतर रहता है, लेकिन यहाँ पर जो जी फिफ्टी फोर है वो थोड़ा स्लो काम करता है। तो इस तरीके से कई डिफरेंस हमको इसमें देखने को मिले हैं। यहाँ पर जो जी एट्टी फोर है वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो जी फिफ्टी फोर अगर आप लेना चाहते हैं तो आप पहले इसका रिव्यू देख लीजिएगा और सारे वीडियो देख लीजिएगा। हमारे हिसाब से जो हमने हमारी कमियां देखी वो हम आपको बता दिए हैं। तो सबसे बड़ा अगर आप कैमरे के लिए लेना चाहते हैं फ़ोन तो ये वाला फ़ोन तो बिल्कुल मत लेना, क्योंकि यहाँ पर जो हमें समस्या देखने को मिली है वो आपके सामने है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर कितना ज़्यादा भाप बन रहा है, एक कैमरे में नहीं दोनों कैमरे में है, जो किसी भी तरीके से नहीं जाएगा, इसको सर्विस सेंटर ही दिखाना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि ये फ़ोन लेना चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको कोई अच्छाइयाँ इसमें दिखती हैं तो वो भी आप कमेंट करिएगा।